नागलवाडी में इस साल नाग पंचमी मंगलवार को मनाई जा रही है इस दिन नाग देवता की पूजा करने और उन्हें दूथ अर्पित करने का काफी ज्यादा महत्पू माना गया है खास बात यह है कि इस बार करीब दस साल बाद नाग पंचमी का तेवहार मंगलवार के दिन आया है ऐसे में ये बेहत खास है दरसल नाग पंचमी का दिन नागों को प्रसन्य करने के लिए सबसे अच्छा और खास दिन माना जाता है इस दिन नाग देवता की विधी विधान से कूजा की जाती है आज हम आगको निमाड के एक सबसे चमतकारी मंदिर के बारे में बताने जा रहे हैं इस मंदिर में इस साल निमाड का सबसे बड़ा मेला लगा है ये मंदिर लाखो भक्तों की आस्था का प्रतीक है दूर दूर से भक्त दर्शन करने के लिए आते हैं हम बात कर रहे हैं नागलवाडी शिकर्थाम भिलटेव मंदिर की यहां हर साल निमार का सबसे बड़ा मेला लगता है इस साल ये मेला 30 जुलाई से शुरू हो चुका है जो की 3 अगस्त तक चलेगा जानकारी के मुताबिक सत्पुडा की सबसे उची पहाडी पर बनाए ये मंदिर करीब 860 साल पुराना है यहां हर साल मेला लगता आ रहा है लेकिन हर साल इस मेले का स्वरू बड़ा होता जा रहा है इस मंदिर को काफी ज्यादा चमतकारी माना जाता है यहां दूर दूर से यानि मध्यप्रदेश, महराश्प्र, गुजुरात, राज्रस्थान, 36 गड़ सहित अन्य प्रदेशों से भक्त दर्शन करने के लिए आते हैं अनुमान लगाया जा रहा है कि नाक पंचमी के दिन इस बार यहां करीब 6 लाख से ज्यादा भक्त आ सकते हैं इस मंदिर के समीती के अध्यक्ष दिनेश यादव द्वारा बताया गया है कि समुद्री तल से इस मंदिर की उचाई करीब 2200 फीट है यहां लाखो भक्त आते हैं यहां बहुत चमतकारी है यहां भक्तों की हर मनो कामनाय पूर्ण होती है खासकर जिन महिलाओं के यहां बच्चे नहीं होते हैं वहां यहां पर मानता करती है और अधिकतर महिलाओं की गोद भरती है जोसे बात में मननत उतारने के लिए महिलाव अपने बच्चों को लेकर मंदिर में आती है विभिन गावों के करीब 2000 सेवादार इस मेले में इस बार अपनी सेवाएं देने वाले है यह मेला तीन अगस्त तक चलेगा इस मेले में सबसे खास दिन दो अगस्त का है क्योंकि इस दिन नाक पंचमी है यहाँ दो अगस्त के दिन भक्तों की काफी ज्यादा भीर देखने को मिलेगी खास बात ये है कि इस साल खास योग आ रहा है क्योंकि करीब दस साल बाद इस बार नाक पंचमी का तियोहार मंगलवार की दिन आ रहा है जो बेहद खास होने वाला है नाकलवारी से हर्शत सोनी की रपोर्ट कि कुल आप क्यों माना है आफ आफ आपना सक्षाद दिवसा देवसा